हेलो एवरीवन, कैसे हैं बच्चों आप सब लोग? तो गाइस इस क्लास में हम लोग देखने वाले हैं related formulas from different chapters. In tricks के साथ आप डिफरेंट फॉर्मूलेस को बहुत आसानी से याद कर सकते हो। ये आपकी जो मेमोरी कैपेबिलिटी है उसको बढ़ाता है, क्योंकि यहाँ पे आप चीज़ों को रिलेट करके पढ़ रहे हैं। तो ऐसा ही एक टॉपिक है बच्चों डाइपोल का। तो डाइपोल का टॉपिक आप इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में भी पढ़ते हैं, डाइपोल का टॉपिक आप मैग्नेटिज्म में भी पढ़ते हैं। यानी कि एक इलेक्ट्रिक डाइपोल होता है और एक मैग्नेटिक डाइपोल होता है। और पते की बात यह है कि दोनों के जो फॉर्मूले हैं वो बहुत ज़्यादा सिमिलर हैं एक दूसरे से। तो आइए ज़रा देखते हैं कैसे दोनों फॉर्मूले सिमिलर हैं और कैसे दोनों को एक साथ याद करना है। तो जैसे अगर आप इलेक्ट्रिक डाइपोल की बात करेंगे बच्चों, तो वो फॉर्म होता है जब आपके पास दो चार्जेस हो सेम मैग्नीट्यूड के लेकिन ऑपोजिट चार्ज के। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे एक माइनस क्यू चार्ज है, यहाँ पे एक प्लस क्यू चार्ज है, तो बस एक डाइपोल बन गया। इनके बीच का डिस्टेंस बहुत छोटा होता है, मान लीजिए वो डिस्टेंस एल है, तो बन गया एक डाइपोल। अब इनका जो डाइपोल मोमेंट वेक्टर होता है वो कुछ इस तरह से डिफाइन है। डाइपोल मोमेंट वेक्टर को हम पी वेक्टर कहते हैं, और जो पी वेक्टर का फॉर्मूला है बेटा वो होता है चार्ज यानी कि क्यू, सिर्फ चार्ज का मैग्नीट्यूड लेना है, multiplied by distance between them. कितना डिस्टेंस है? एल, बस हो गया, है ना। तो ये है आपका डायरेक्शन। डायरेक्शन मैं आपको बता देता हूं, but yes this is the dipole moment vector. So dipole moment is defined as charge into distance. अब ये जो डायरेक्शन होती है बच्चों वो होती है नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ। तो आप ऑलरेडी एल वेक्टर की डायरेक्शन देख रहे होंगे, यानी कि डाइपोल मोमेंट की डायरेक्शन देख रहे होंगे, वो माइनस से प्लस की तरफ है। चलो अब ये तो डाइपोल हो गया इलेक्ट्रिक वाला। अब बात करते हैं मैग्नेटिक डाइपोल की। आपने जब मैग्नेट के बारे में पढ़ा होगा छोटे ग्रेड्स में, तो आपको ऐसे पोल्स बताए जाते हैं कि यहाँ पे मान लीजिए साउथ पोल है, यहाँ पे एक नॉर्थ पोल है, लेकिन वहां पे ये नहीं बताया जाता कि यहाँ पे एक पोल स्ट्रेंथ भी होता है जो ये बताता है कि मैग्नेट कितना फोर्स लगा सकता है। जी हाँ, ठीक उसी प्रकार से जैसे यहाँ पे चार्ज बताता है कि कितना ज्यादा फोर्स लगेगा, वैसे यहाँ पे पोल स्ट्रेंथ होता है। तो बेटा एनालॉजी ये है कि जैसे इलेक्ट्रिक डाइपोल में ना चार्जेस होते हैं माइनस क्यू प्लस क्यू, वैसे ही मैग्नेटिक डाइपोल में या फिर मैग्नेट में पोल स्ट्रेंथ होता है माइनस एम या फिर प्लस एम। अब आप इसको चाहो तो यहाँ पे लिख लो, small m is nothing but pole strength, है ना। ये क्या है बच्चों? पोल स्ट्रेंथ है, जो कि एनालॉगस है या फिर सिमिलर है चार्ज के। तो यहाँ पे जो चार्ज है वो वहां पे पोल स्ट्रेंथ है, close enough, minus Q plus Q, minus M plus M. अब मजे की बात यह है कि जैसे यहाँ पे डायरेक्शन होता है माइनस से प्लस डाइपोल मोमेंट का, यहाँ पे भी वही होता है। देखो आप डाइपोल मोमेंट का डायरेक्शन माइनस एम से प्लस एम।
यहां पे आपने बेटा पी वेक्टर डिफाइन किया है डाइपोल मोमेंट वेक्टर, यहां पे आप एम वेक्टर डिफाइन करते हैं डाइपोल मोमेंट अगेन, लेकिन मैग्नेटिक डाइपोल। ये इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट, ये magnetic dipole moment, again close enough. और यहां पे फॉर्मूला आ जाता है स्मॉल एम इंटू एल। अरे वाह, यहां पे लिखते थे चार्ज इंटू एल, यहां पे लिखते हैं M into L. M mass नहीं है ना मोनो, एम क्या है, M is the pole strength, कितनी ज्यादा फोर्स वो लगा सकता है, दैट इज पोल स्ट्रेंथ। हो गया एक टॉपिक खत्म, सिमिलर था। अगली चीज में आते हैं। अगली चीज है पूरी डाइपोल की कहानी में आप इलेक्ट्रिक फील्ड जरूर पढ़ते हैं। तो मान लीजिए कि इलेक्ट्रिक डाइपोल ऐसे रखा हुआ है, इससे कुछ एंगल पे आर डिस्टेंस की दूरी पे, आर वेक्टर डिस्टेंस की दूरी पे एक पॉइंट है, यहां पे आपसे इलेक्ट्रिक फील्ड पूछते हैं। तो आपने ये फॉर्मूला पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा है तो अभी पढ़ लीजिए, कोई बात नहीं। फॉर्मूला होता है इलेक्ट्रिक फील्ड का K P divided by R cube under root one plus three cos square theta. ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, इससे सवाल आने ही आने हैं, मान के चलिए आप, इससे सवाल आते ही आते हैं। K P by R cube one plus three cos square theta, बहुत बढ़िया। ये है आपका डाइपोल मोमेंट इलेक्ट्रिक वाला पी वेक्टर, बहुत बढ़िया। अब अगर मैं इसकी बात करूं मैग्नेटिक की, तो देखो मैग्नेटिक डाइपोल रखा हुआ है, बहुत बढ़िया, ठीक है, रखा हुआ है, सेम एंगल थीटा, वही एंगल थीटा, वही डिस्टेंस आर वेक्टर, लेकिन इस बार पूछ रहे हैं मैग्नेटिक फील्ड। यहां पे भी बच्चों मजे की बात यह है कि सेम फॉर्मूला लग जाता है, सिमिलर फॉर्मूला कह लो आप। तो देखो मैं फॉर्मूला कैसे मॉडिफाई करूंगा बच्चों। ये जो के होता है, है ना, के जो होता है इलेक्ट्रोस्टैटिक कांस्टेंट, ये क्या होता है, one upon four pi epsilon naught, है ना। के को आप क्या लिखते हैं बेटा, one upon four pi epsilon naught, यानी कि मैं के को हटा के ये भी लिख सकता था, है ना, ये भी लिख सकता था। इस के के जगह मैग्नेटिज्म में mu naught upon four pi आएगा, mu naught divided by four pi आ जाता है, बस इतना चेंज आपको करना है। तो एक तरह से आप ऐसा कह लो कि यहाँ पे one upon four pi epsilon naught था, यहाँ पे mu naught upon four pi आ गया। कहने का मतलब जो वन अपॉन एप्सिलॉन नॉट है, वन अपॉन एप्सिलॉन नॉट, उसको म्यू नॉट लिख देना है, काम खत्म। आप समझ रहे हैं? देखिए यहाँ पे वन अपॉन एप्सिलॉन नॉट है, यहाँ पे वहां पे बस म्यू नॉट लिखा है, फोर पाई तो दोनों में है, और आसान हो गया, मजा आ गया, है ना बच्चों। तो बस के का काम खत्म हो गया, के के जगह ये लिखा जाएगा। अब यहाँ पे डाइपोल मोमेंट इलेक्ट्रिक वाला है पी वेक्टर, तो यहाँ पे मैग्नेटिक वाला आ जाएगा एम वेक्टर। अरे वाह, यहाँ पे नीचे आर क्यूब है तो यहाँ पे भी नीचे आर क्यूब रहेगा, small R cube which is the distance. और इसके बाद सब कुछ सेम, अंदर भी सेम चीज लिख दो, one plus three cos square theta, है ना मजे की बात। यस, तो दोनों टॉपिक्स खत्म एक साथ। ये इलेक्ट्रिक डाइपोल के लिए इलेक्ट्रिक फील्ड और ये मैग्नेटिक डाइपोल के लिए मैग्नेटिक फील्ड। अब थीटा की वैल्यू चेंज करते जाओ और थीटा यहाँ पे रखते जाओ और हर पॉइंट पे आप निकाल सकते हो इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड। बहुत बढ़िया, यहां खत्म नहीं होता है, एक और चीज है। एक और चीज ये है कि जब आप एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड लेते हैं, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड, या फिर जब आप एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड भी ले सकते हैं, है ना। तो uniform electric field, uniform magnetic field, देखिए ये सब इलेक्ट्रिक फील्ड की लाइंस हैं, ये सब मैग्नेटिक फील्ड की लाइंस हैं। अगर मैं यहाँ पे एक इलेक्ट्रिक डाइपोल रख दूं किसी एंगल थीटा पे, ये देखिए रख दिया, ये एक इलेक्ट्रिक डाइपोल है, रख दिया पी वेक्टर थीटा एंगल बनाते हुए, तो इस पे एक टॉर्क लग जाता है, आपने पढ़ा होगा, इस पे एक टॉर्क लग जाता है। टॉर्क का फॉर्मूला होता है प्यारे बच्चों पी क्रॉस ई वेक्टर, यानी कि डाइपोल मोमेंट, उसका वेक्टर लिखिए, इलेक्ट्रिक फील्ड का वेक्टर लिखिए, क्रॉस प्रोडक्ट ले लीजिए। इस क्रॉस प्रोडक्ट को ऐसा लिखते हैं कि आप लोग P E sine theta, definitely ऐसा ही लिखते हैं सर, बिल्कुल। तो यार मजे की बात यह है कि यहाँ पे भी ऐसा ही फॉर्मूला है, इस पे भी एक टॉर्क लगेगा। अगर आप यहाँ पे एक मैग्नेटिक डाइपोल रख दो थीटा एंगल पे, बिल्कुल सेम टू सेम, तो यहाँ पे टॉर्क क्या हो जाएगा भाई, यहाँ पे टॉर्क हो जाएगा एम क्रॉस बी। देखो ये भी सिमिलर है, जहां पे पी आता था वहां पे एम आ जाएगा, आप देख रही हैं यही हो रहा है हर जगह, पी के जगह पे एम आ रहा है, यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड है उसके जगह पे मैग्नेटिक फील्ड आ जाएगी, कितना आसान है। तो यहाँ पे आप लिखेंगे एम बी साइन थीटा, बहुत बढ़िया। इस डाइपोल के पास एक एनर्जी भी होती है, उस एनर्जी को आप पोटेंशियल एनर्जी बोलेंगे, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी, जिसका फॉर्मूला आपने पढ़ा होगा बच्चों minus P vector, sorry minus यहाँ पे आप लिखेंगे पी वेक्टर, है ना, minus P vector dot E vector, minus P dot E, या फिर इसको आप ऐसा भी लिख सकते हैं minus P E cos theta, क्योंकि ये डॉट प्रोडक्ट है, क्योंकि ये डॉट प्रोडक्ट है तो कॉस थीटा आएगा। बिल्कुल उसी प्रकार से मैग्नेटिक पोटेंशियल एनर्जी कैसे डिफाइन करी गई है, आप इसको लिखेंगे माइनस एम डॉट बी, है ना। तो ये एनालॉजी कर रहे हैं हम लोग पोटेंशियल एनर्जी की, बिल्कुल माइनस एम डॉट बी। देख लो भाई, पी के जगह पे एम आ गया, ई के जगह पे बी आ गया, तो फॉर्मूला क्या बनेगा इसका, minus M B cos theta, done and dusted. बिल्कुल थोड़े से एफर्ट में आपका दोनों टॉपिक खत्म, दोनों टॉपिक का रिवीजन खत्म। साथ साथ में पढ़ने में ये फायदा होता है because these are the related formulas from different chapters. कैसा लगा बेटा सेशन आप सभी को, लाइक करके और कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसका पीडीएफ आपको कमेंट बॉक्स में डाल दिया जाएगा बच्चों। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। सेशन को मतलब चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए, सेशन को लाइक कर दीजिए, और अगर ऐसे बहुत सारे सेशंस आपको चाहिए, क्योंकि ऐसे बहुत सारे रिलेटेड फॉर्मूले हैं डिफरेंट डिफरेंट चैप्टर्स में, so if you want it let me know in the comment box. See you soon in the next class. Bye bye बच्चों।